हेलो एबरीबन वेलकम बैक टू ओन माई यूटूब चैनल कैसे हैं सब तो आई होप कि सब अच्छे होंगे और मैं भी ठीक हूँ तो बने रही है वीडियो इंट्रस्टिंग होने वाली है आज क्योंकि आज मैं बिल्कुल बिल्कुल अलग रेसिपी आप लोगों के साथ शे निवाद आप सभी का तो प्लीज ब्लॉग को पूरा देखिए और एंट तक देखिए और प्लीज ब्लॉग को लाइक जरूर करना और वीडियो अच्छी लगे तो मुझे कॉमें शेक्सन ने जरूर बताना तो मैं अभी जा रही हूँ पूजा करने के लिए और आज दुर से बनाती हूं वह नाश्ता तो प्लीज आप भी अपनी बच्चे को खिला सकते हैं बहुत ही हैदी होता है बहुत ही टेश्टी होता है आप खाईए बच्चे खाएं बड़े खाएं बज़ुर्ग खाएं सबी के लिए बहुत टेश्टी होता है तो आज हमारे यहां और यह कोशिश करूँगी पूरी दिखाने की तो प्लीज गैस बने रही ब्लॉग में वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना और चलिए चलती हूँ अभी जारी हूँ पूजा करने यानि भगवान जी को भोग लगाने उसके बाद में जाओंगी अपने सूप और किचन में तो फाइनली यहां पे मैं आ गई थी छट पे फोन लेकर और अफसोचा आप लोगों को दिखा देती हूँ तो बारिश होने के बाद जो पूरी छट देखें गीली के लिए बारिश तो अभी रुप गई है और बारिश के बाद जो मौसम होता है ना एकदम सुहाव ना सा बि गार्डन में जाके बैठके और योगा करूं कि मुझे बहुत ही अच्छा लगता है हर याली बारा सुबह सुबह देख लो ना तो पूरा एकदम मन एकदम फ्रेश हो जाता है तो चलिए अभी मैं चलती हूँ अपने किचन में और फाइनली मैं आगे किचन में और यहां प हैं कोडिन कांटोरि और यह थोड़ी डाली है मैंने सूजी तो सूजी जादा नहीं हुड़ी है थोड़ी डाली है और यह यह पर ऑनियन घिसके रक्की है मैंने थोड़ी सी करोי सी और यह देखे मैंने ना इसको जो तीनों चीज़े थी उनको मैंने अच्छे से ode возь लिया ह और ये अजवाइन और कसूरी मेती है थोड़ी सी और ये मैंने प्याज इसमें ग्राइट करके डाली है और काट के भी डाल सकते हैं या पीस के भी डाल सकते हैं लेकिन ग्राइट की हुई प्याज बहुत ही टेश्टी लगती है तो ये देखिए सब चीज को मैंने अच्छे स मिक्स कर लिया इसमें और एकदम जो भी है ना इसको विल्कुल ऐसे है जिससे कि हल्का हो जाए , है नि से बहुत शकर हो जाता है जितना ज्द जादा बे navy मरे सन को मिक् journée है इसका जो जो घो पकवान होता और ये देखिए मैंने इसको पूरा इस पे फैला दिया है तो इसको आप बेसन का चीला भी बोल सकते हैं कुछ लोग इसको बेसन का चीला बोलते हैं पर ये बेसन का चीला नहीं है ये बिल्कुल बिल्कुल अलग नाशता है क्योंकि इसमें गहूं का आटा और सूजी है और जो flavor है वो बहुत ही यमी और बहुत ही अच्छा आता है गाईज और मैं बिल्कुल अलग तरीके से बना रहे हूँ मैंने अभी तक ऐसे कहीं नहीं देखा है बनते हुए और ये इतना tasty था ना कि बेसन का भी नहीं इतना tasty लगता है जितना tasty ये था क्योंकि अभी गर्मिया है तो बेसन अतना healthy नहीं होता है बच्चों के लिए तो इसलिए मैंने थोड़ा गेहूं काटा और इसमें सूजी भी डाली है और बहुत ही tasty बना था एकदम करारा करारा soft soft और इसको आप चटनी के साथ और दही के साथ ये sauce के साथ भी खा सकते हैं तो बस इसको ऐसे ही पलट पलट के और इस पे ना oil भी मत लगा हूँ आप और बीना oil के भी ये पक जाता है देखिए कितना अच्छा एकदम करारा हो गया है बैक ट्राइट से और बस बने रही ब्लॉग में नाश्ता अगर आज का मेरा बरुक्पाश आप लोगों को पसंद आए तो प्लीज मुझे कमेंस सेक्शन में जरूर बताईएगा तो बहुत ही अच्छा चीला बना था देख सकते हैं इसको चीला ही हो लेंगे वैसे तो तो को बच्चे बहुत ही सौक्से खाते हैं धर खूब पानी पीते हैं खाने के बाद भहत ही हल्दी नाश्ता होता लिए यह तो बहुत हे है और यह यहां पर चाय बंचकी है मेरी तो आजाईये मेरा क्योंकि कल हम लोग कहीं जाएंगे तो मैं ब्लॉग आपको बना के वहां का अपलोड कर दूँगी तो बस यही था आज का ब्लॉग और यहां देखिए मेरे नेटकर जो है अपने पापा के शूस पैन के घूम रहे हैं इन्हें गिरने का बिल्कुल डर नहीं है कहीं भी गिर जाता है शूस पहने हुए फिर गुस्सा करता है कि हम लोगों ने जैसे इसी गिरा दिया है तो चलिए काइस अभी मैं कर रहे हैं ब्लॉग का एंड और वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीस लाइक करना और आज का मेरा वेशन का चीला आप लोगो को कैसा लगा तो जो को जरूर खिलाईएगा लंबे समय तक भी चल जाता है ये और बस यही था आज का मेरा ब्लॉग और अपना कीमती वक्त देने के लिए बहुत बहुत थैंक्स आप सभी का ब्लॉग को पूरा वाच करिए तो थैंक्स वर वाचिंग मैं वीडियो मिलती हूं ने अच्छ तो टॉपिक के साथ खुश रहिए मस रहिए बाई बाई